नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके पसंदीदा होम्योपैथिक यूट्यूब चैनल पे। मैं Dr. Vipul Kumar आप सभी का स्वागत करता हूँ। और दोस्तों, हमने शुरू की थी एक श्रृंखला जिसके बारे में हम नोजोड्स और सार्कोड्स में हम बताते हैं इस श्रृंखला में। तो इसी श्रृंखला के तहत आज हम बताने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सार्कोड के बारे में जिसका नाम है पैंक्रियाटिनम। तो आज के इस वीडियो में पूरी तरह से जानेंगे कि ये पैंक्रियाटिनम बनता किस चीज़ से है, क्या-क्या लक्षण होता है, क्या-क्या क्लिनिकल कंडीशंस होती है जहाँ पे हम इस दवा का इस्तेमाल कर सकते हैं और अल्टीमेटली इसे कौन से पोटेंसी में यूज़ करना चाहिए, इन सभी के बारे में आज के वीडियो में विस्तार से बताने वाला हूँ। इंटरेस्टिंग सा वीडियो है, वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध रहेगा कि यदि आप मेरा चैनल पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन का बटन दबा दीजिए, जिससे जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो चलिए बात करते हैं पैंक्रियाटिनम के बारे में। जैसे कि मैंने पहले ही बताया, ये है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट होम्योपैथिक सार्कोड। तो जैसा कि हमने इंट्रोडक्टरी लेक्चर में बताया था, सार्कोड वो दवाइयाँ होती है जो हेल्दी टिश्यूज से, इंसान के, एनिमल्स के या प्लांट्स के हेल्दी टिश्यूज से या डिस्चार्जेस से जो दवाइयाँ बनती है उनको हम सार्कोड कह के बुलाते हैं। तो उसी तरह से पैंक्रियाटिनम ये हमारे हेल्दी टिश्यू से बनी हुई दवा है। ये बनती कैसे है? तो ये या तो बैल के या फिर भेड़ के पैनक्रियाटिक पल्प से हम पोटेंटाइज करके बनाते हैं, उनके जो जूसेस होते हैं उनसे, या फिर जो पैनक्रियास का टिश्यू होता है उसको पोटेंटाइज करके हम ये दवा बनाते हैं। तो ऑक्स और शिप के पैनक्रियास से ये दवा हमें बनती हुई देखने को मिलती है और बहुत ही इंपॉर्टेंट दवा है। खासकर टाइप वन डायबिटीज़ मेलिटस के अंदर हमें बहुत ही अच्छे उपयोग इस दवा के देखने को मिलते हैं। हम देख रहे हैं कि हाल फिलहाल में टाइप वन डायबिटीज़ के पेशेंट की संख्या बहुत ही दिन ब दिन बढ़ते जा रही है, तो ऐसे में ये दवा हमारे लिए वरदान साबित हो सकती है। होता यह है दोस्तों कि जब हम बी एच एम एस कर रहे होते हैं तब इसके बारे में बहुत ज़्यादा डिस्कशन होता नहीं है। जितना डिटेल में हमें थायराइडिनम बताया जाता है जो कि एक दूसरा सार्कोड है, उतना डिटेल में पैनक्रियाटिनम के बारे में कोई खास बताता नहीं है और इसीलिए पैनक्रियाटिनम हम उतना एक्सटेंसिवली यूज़ नहीं करते, ना ही इसका नाम हमने इसीलिए एक्सटेंसिवली सुना है। लेकिन इसके रिजल्ट थायराइडिनम जितने ही अच्छे और प्रॉमिसिंग हमें पैनक्रियास से रिलेटेड बीमारियों के अंदर देखने को मिलते हैं। तो अब ये करता क्या है बेसिकली, पैनक्रिएटिनम हमारे बॉडी में करता क्या है? तो ये जब हमारे बॉडी के अंदर जाता है तो हमारे पैनक्रियास के जो भी सिक्रेशन है उनका सिक्रेशन बढ़ जाता है। इसीलिए ये जो होता है ये डायबिटीज़ के अंदर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि पैनक्रियास का सिक्रेशन एक इंपॉर्टेंट सिक्रेशन है इंसुलिन, और ये लेने से इंसुलिन का सिक्रेशन बढ़ जाता है, जिससे हमें शुगर कंट्रोल होती हुई देखने को मिलती है।
सिर्फ हाइपरग्लाइसीमिया में ही यूज़ होता है ऐसा भी नहीं है। जब शुगर लो हो जाती है, अब कई बार होता है डायबिटीज़ के पेशेंट होते हैं, उन्हें या तो इंसुलिन दे दी जाती है लेने के लिए एक्सटर्नली, या फिर वो दवाइयों का डोजेज ज़्यादा हो जाता है जिसकी वजह से उनका शुगर लेवल अचानक से कम हो जाता है, तो हाइपोग्लाइसीमिया में चल जाता है, चाहे वो डायबिटीज़ में हो या फिर कई बार नॉर्मली भी लोगों के अंदर टेंडेंसी होती है कि उनका शुगर लेवल नॉर्मल से थोड़ा कम होता है, बहुत ज़्यादा कम तो नहीं होता है क्योंकि बॉडी हमारी मेंटेन करती है, लेकिन थोड़ा कम हो जाता है तो उनको अनईजी सा लगने लगता है। तो ऐसी हाइपोग्लाइसेमिक कंडीशन के लिए भी पैनक्रियाटिनम बहुत अच्छी तरह से काम करती है। तो हाइपोग्लाइसेमिया के लिए बहुत सी दूसरी पैथीज में बहुत ज़्यादा प्रॉमिसिंग रिजल्ट देने वाली दवाइयाँ नहीं है, लेकिन पैनक्रियाटिनम एक ऐसी दवा है जो हाइपोग्लाइसेमिया को बहुत अच्छी तरह से ट्रीट करती है। तो यदि बार बार आप इंसुलिन की दवा ले रहे हो और आपको रह रह के रह रह के आप हाइपोग्लाइसेमिक हो रहे हैं, आपका शुगर लेवल बहुत ही ज़्यादा डाउन हो रहा है, तो आप पैनक्रियाटिनम के डोजेज यदि आप रेगुलरली लेते हैं तो आपको ऐसी सिचुएशन में भी हमें काफ़ी हद तक आराम होता हुआ देखने को मिलता है। तो ये हाइपरग्लाइसीमिया के साथ ही साथ हाइपोग्लाइसीमिया को बहुत अच्छी तरह से कवर करती है। इसके अलावा यदि किसी को डायबिटीज़ है, शुगर लेवल बढ़ा है, लेकिन वो ही शुगर यदि हमें यूरिन के अंदर बहुत ज़्यादा प्रमाण में जाता हुआ देखने को मिल रहा है, यदि डायबिटीज़ की वजह से पूरे शरीर के अंदर इचिंग सी रह रही है, कमज़ोरी, थकान बहुत ज़्यादा महसूस हो रही है, बार बार पेशाब जाना पड़ रहा है, तो इन सभी कंडीशन के अंदर हम पैनक्रियाटिनम को बखूबी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा इसका बहुत अच्छा उपयोग हमें देखने को मिलता है मम्स के अंदर। यहाँ पे पैरोटिड ग्लैंड्स होती है हमारी, जिसके जिसके अंदर यदि कोई वायरस आ जाता है तो उसके अंदर हमें स्वेलिंग होती हुई देखने को मिलती है, जिसे हम मम्स कह के बुलाते हैं, मराठी में इसे गालफुगी कहते हैं। तो ये इस ऐसी कंडीशन में भी हमें पैनक्रिएटिनम बहुत अच्छी तरह से रिजल्ट देते हुए देखने को मिलती है। लेकिन अब आप कहेंगे कि इसके लिए तो बहुत सी दवाई है, तो पैनक्रियाटिनम हमें कब यूज़ करना है? बहुत ही अच्छा सवाल है, ऐसा सवाल आना ही चाहिए आपके मन में। तो अब होता यह है कि कई बार हम वेल इंडिकेटेड मेडिसिन दे देते हैं, लेकिन उस दवा से चाहिए उतने रिजल्ट हमें देखने को नहीं मिलते हैं। थोड़े बहुत दिनों तक क्या आराम होता है, लेकिन फिर फिर रिकरेंस होते हैं वह हमें देखने को मिलते हैं, या फिर जैसा चाहिए वैसा पूरी तरह से उस कंडीशन को वो दवा इंडिकेटेड होने के बावजूद भी ठीक ठीक नहीं कर पाती। तो ऐसे एक सिचुएशन में हमें पैनक्रियाटिनम के बारे में सोचना चाहिए, क्योंकि ये सार्कोड है, सार्कोड्स की टेंडेंसी होती है, इनके अंदर हीलिंग पावर होती है, हीलिंग प्रॉपर्टी होती है, तो इनके अंदर एक टेंडेंसी होती है कि जहाँ पे वेल इंडिकेटेड मेडिसिन से पूरी तरह से रिकवरी नहीं हो रही है या फिर रिकवरी चाहिए उतनी ज़्यादा हमें देखने को नहीं मिल रही है, बार बार रिकरेंस हो रहा है, तो ऐसी कंडीशंस को सार्कोड बहुत अच्छी तरह से कवर करती है। तो आपको ध्यान में आ गया होगा, रेगुलर मम्स के केसेस में नहीं यूज़ करना है। ऐसे मम्स के केसेस जिसके अंदर हमने दूसरी दवाइयाँ ट्राई की है, लेकिन आ, किसी कारणवश हमें यदि रिजल्ट इंडिकेटेड या डिजायर्ड नहीं देखने को मिल रहा है, तो ऐसी कंडीशन में हमें पैनक्रियाटिनम को यूज़ करना है। इसके अलावा ये बहुत ही अच्छी दवा है इंडाइजेशन के लिए, क्योंकि पैनक्रियाटिक जूसेस ही हमारे पेट के अंदर का जो खाना होता है उसको छोटी आंतड़ियों के अंदर पचाने का काम करती है।
तो इन्हीं पैनक्रियाटिक जूसेस की वजह से यदि कमी हमें देखने को मिलती है तो हमें इंडाइजेशन की तकलीफ भी देखने को मिलती है, और इसीलिए पैनक्रियाटिनम के हमें इंडाइजेशन के अंदर बहुत अच्छी रिजल्ट्स देखने को मिलती है। खाना पचता ही नहीं है, <clears throat> जो इंटेस्टाइन होती है उसके अंदर हमें एटोनिया देखने को मिलता है, यानी जो आंतड़ियों की मूवमेंट होती है पेरिस्टाल्टिक, वो पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट ही रुक जाती है, खाना जहाँ के वहाँ पड़ा है, इस तरह का फीलिंग सेंसेशन रोगी को आता हुआ हमें देखने को मिलता है। इसके अलावा इस डिस्पेप्सिया हमें देखने को मिलता है, बहुत ही ज़्यादा एसिड का सिक्रेशन हमें पेट के अंदर होता हुआ देखने को मिलता है, जिसकी वजह से हमें अक्सर हाइपर एसिडिटी रोगी के अंदर होती हुई देखने को मिलती है। तो बार बार यदि बहुत ही सीवियर हाइपर एसिडिटी हमें देखने को मिल रही है तो ऐसी सिचुएशन के अंदर यदि हम पैनक्रिएटिनम देते हैं तो हमें काफ़ी हद तक रोगी के अंदर आराम होता हुआ देखने को मिलता है। एक और कंडीशन होता है जिसे हम कहते हैं लिएंटेरिक डायरिया, यानी ये वो कंडीशन होती है जहाँ पे हम जो खाना खाते हैं वो जैसे का वैसा बिना पचे ही हमारे शरीर के बाहर निकल जाता है। कई बार हमें ये सिचुएशन देखने को मिलती है, तो इसे हम कहते हैं लिएंटेरिक डायरिया, और ऐसे सिचुएशन को भी पैनक्रियाटिनम से हम ट्रीट कर सकते हैं। तो ये सभी इंडिकेशन हमें देखने को मिलते हैं। खासकर छोटे बच्चों के अंदर हमें इंडाइजेशन यदि देखने को मिलता है, दूध तो पचा लेता है, लेकिन यदि हम कुछ सॉलिड फूड छोटे बच्चों को खिलाते हैं वो ठीक तरह से नहीं चबा पा रहा है, और ऐसे में फूड जो है वो पच नहीं रहा है, उसे जैसे कि वैसा पूरा उसके शरीर के बाहर निकल जा रहा है छोटे बच्चे के, तो ऐसे छोटे बच्चों को भी हम पैनक्रियाटिनम दे सकते हैं। इसके अलावा ये बहुत ही अच्छी दवा है गाउट के केसेस के अंदर, जहाँ पे हमें गठियावात रोगियों के अंदर होता हुआ देखने को मिलता है। डॉक्टर बर्नेट जो कि एक पायनियर थे होम्योपैथी के, वो सजेस्ट करते हैं कि गाउट के लिए pancreatinum one of the best medicine है। और एक्चुअल प्रैक्टिस में हम देखते हैं कि बहुत कम डॉक्टर्स हैं जो गाउट के लिए पैनक्रियाटिनम के बारे में सोचते भी होंगे। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंडीशन है, क्लिनिकल कंडीशन है, जहाँ पे हमें पैनक्रियाटिनम को हमेशा ध्यान में रखना है। गाउट यदि होता है, यूरिक एसिड लेवल हमारे ब्लड के यदि बढ़ जाते हैं और वही यूरिक एसिड हमें यूरिन के अंदर भी यदि बढ़ा बढ़ता हुआ देखने को मिलता है, तो ऐसी सिचुएशन में हमें पैनक्रियाटिनम के बारे में ज़रूर सोचना चाहिए। इसके अलावा यदि इंडाइजेशन होता है, बार बार कभी कभी कॉन्स्टिपेशन रहता है, पेट ही साफ नहीं होता है, और कभी कभी ऐसा होता है कि चार चार दिन तक के पतली लैट्रिन पेशेंट को होती है, पतली दस्त लग जाती है, जिसे हम कहेंगे कि बहुत ही इरेगुलरली बॉवेल मूव कर रहा है और बहुत ही बिजरली मूव कर रहा है। कई बार इरिटेबल बॉवेल सिंड्रोम में हमें पेशेंट के अंदर होता हुआ देखने को मिलता है। तो इन सभी सिचुएशन के अंदर हमें पैनक्रियाटिनम के बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। लास्टली बता देना चाहता हूँ, सिर्फ टाइप वन diabetes के अंदर ही नहीं, लेकिन टाइप टू diabetes मेलाइटस के अंदर भी हम पैनक्रियाटिनम का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये सभी चीज़ें हैं।
यदि क्लिनिकल कंडीशन होती है जहाँ पे पैनक्रियास के अंदर यदि कोई गड़बड़ होती है, जैसे कि यदि पैनक्रियास के अंदर कैंसर हो गया है या फिर पैनक्रियाटाइटिस हो गया है, अमाइलेज लेवल हमारे बॉडी के अंदर बढ़ गया है, तो इस सभी क्लिनिकल कंडीशन यदि किसी कारणवश हमें पैनक्रियास के अंदर आते हुए देखने को मिलती है तो ऐसी कंडीशन को बहुत ही अच्छी तरह से ठीक करती है pancreatinum. One of the most important medicine pertaining to the diseases of pancreas. Pancreas की बीमारियों के लिए जो प्रॉपर पैनक्रियास की टिश्यूज़ के अंदर यदि कोई गड़बड़ हो गई तो उसके लिए one of the best homeopathic medicine pancreatinum के तौर पे हमें इस्तेमाल होती हुई देखने को मिलती है। तो ये था हमारी आज की दवा के बारे में। अब इसे इस्तेमाल कैसे करना है, ज़्यादातर लोग जो है इसे वन एम टेन एम के पोटेंसी में यूज़ करते हैं, लेकिन मोस्टली मैंने देखा है कि इसके रिजल्ट हमें ट्राइचुरेशन के फॉर्म में यानी कि पैंक्रियाटिनम थ्री एक्स के फॉर्म में ज़्यादातर अच्छी तरह से इस्तेमाल होता हुआ ये दवा हमें देखने को मिलती है। यहाँ पे एक पिक्चर लगा देता हूँ। पैंक्रियाटिनम थ्री एक्स आपको लेना है यदि डायबिटीज़ है या इंडाइजेशन है तो आपको इसकी दो दो गोलियाँ सुबह दोपहर शाम खाने के आधे घंटे के बाद में चूसना है। और आप यदि डेढ़ से दो महीने तक इसे कंटिन्यूसली इस्तेमाल करते हैं तो आपको डायबिटीज़ के अंदर, आपको इंडाइजेशन के अंदर, आपको लेंटेरिक डायरिया के अंदर हमें बहुत ही अच्छे रिजल्ट इस दवा के देखने को मिलते हैं। आ, ये इंटेंसिटी को देख के हम थर्टी टू हंड्रेड पोटेंसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन आप मेरी सलाह रहेंगी कि आप एक बार आपके नज़दीकी होम्योपैथिक डॉक्टर के मार्गदर्शन में इस दवा का इस्तेमाल कर कीजिए थर्टी और टू हंड्रेड पोटेंसी में। चलिए दोस्तों, ये था हमारी आज की दवा के बारे में, पैंक्रियाटिनम के बारे में। आई होप कि ये जो इन्फॉर्मेटिव वीडियो था ये आपको पसंद आया होगा और इसी तरह से मेरे वीडियो को देखते रहिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में इसी तरह का कोई इंटरेस्टिंग सा टॉपिक लेकर आपके सामने फिर से हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए आप सभी की इजाज़त चाहता हूँ। जय हिंद, जय भारत।